मौनसून दिली में दस्तक दे चुका है ऐसे में दिली कितना तयार है इस मौनसून से इसी की हगीकत जानने के लिए जब हम सड़क पर उत्रे जमीनी हगीकत जानने की कोशिश की तो यहां पहुँचे हैं बाबरपूर बाबरपूर में अगर आप देखें तो यह में रोड है यहां पर जाहतर जो वाहनों का आना जाना यहीं से होता है लोनी रोड आगे यह जोडता है और ऐसे में अगर आप यहां देखें तो कुड़ा करकट सड़कों पर पड़ा हुआ है अगर नालियों की बात करें तो नाल आपके चनल के मादम से बताना चाहता हूँ मैं कि बरसाथ के महीने में आते ही इनके सफाई सुरू होती है यह काम इनका एक महीने पहले भी हो सकता है गाद निकालने का काम जो अभी शुरू भी नहीं हुआ है यहाँ पर निकालने के बाद बी यह लोग उठाने भी नहीं है और आपके चनल के मादम से बताना चाहता हूँ कि यह काम यदि महीने दो महीने पहल कर पहले सुरू हो जाए तो ना तो इसमें सरकार बारिष में क्या हालो बारिश के अंतर ये सारी जाता है यहां पर बहुत गंगी होती है और यह सब बिट्टी पड़ी हुए इस तरी के से ही सारा हो जाता है मुझे लगता है यह साधरा है और इसकी यह स्तितिती है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं क्या हाल यहां होता होगा जब बारिश का सीजन जो है शुरू हो जाता है यहां पर देखे यहां इसी तरह की हालत है यहां नगर निगम पर तमाम तरह के सवाल उठते रहे हैं और नगर निंगम इस बात की सफाई भी देता रहा है कि बारिश सरी पटने के लिए तमाम जो है जो काम है वो किये जा रहे हैं आप हाला देखिए कि यहां पर पूरा करकट बाहर है और अगर नालियों का साफ करने का काम है वो भी अब तक शुरू नहीं हुआ है यह सिर्फ एक रोड है और मुख्य रोड है जो की शहादरा और पीछे लोनी से जुड़ता है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पूरी दिल्ली इस वक्त किस कदर जो है किस हालात में हैं और मौनसून में क्या हालात होंगे इसका अंदाजा आप खुद ही लगा सकते हैं कैम्परमेन ललित के साथ पूजा राठो शर्मा टोकले हैं उस देपी